नमस्कार, वरुण पांडे नाम है हमारा। आप देख रहे हैं XonBary का संकलन खनन। बहुत सारे भाइयों ने मुझे याद दिलाने के लिए फ़ोन किया और व्हाट्सअप किया कि आप इस अपना मेजर मिनरल के बारे में बताना भूल गए हैं। तो मैं भूला नहीं था, बट सब्जेक्ट काफ़ी बड़ा था और बहुत ज़्यादा ज़रूरत मुझे नहीं फील हो रही थी, क्योंकि काफ़ी बड़ा सेगमेंट है जो आम पब्लिक के लिए गवर्नमेंट के रूप में अनुस गवर्नमेंट के अनुसार वो ओपन भी नहीं है बहुत ज़्यादा। एक बहुत छोटा सा सेगमेंट है जो गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर को या फिर आम पब्लिक के लिए ओपन करके रखती है। मोस्टली जितने भी मेजर मिनरल्स हैं वो गवर्नमेंट अपने पास ही रखती है, या फिर गवर्नमेंट की जो बड़ी कंपनीज़ हैं या फिर बड़े उपक्रम हैं जो बड़ी बड़ी एसोसिएट्स हैं या फिर जो लिमिटेड कंपनीज़ हैं जो काफ़ी बड़े पब्लिक लिमिटेड कंपनीज़ हैं, वही डील करते हैं इनमें। तो उसके बाद ही फिर वो पब्लिक के पास पहुंच पाता है। तो इसलिए मैं थोड़ा सा इस सब्जेक्ट को गैर ज़रूरी समझते हुए इसको मैं स्किप कर रहा था, बट काफ़ी सारे लोगों ने पूछा तो इसलिए मैंने फिर से बनाने का इसका प्लान किया है। तो आइए देखते हैं इसके बारे में। जैसा कि आज हम लोग बताने की कोशिश करेंगे, भारत में लगभग मिनरल एक बहुत बड़े पैमाने पे मिलता है। लगभग जो मिनरल का काउंटिंग है या फिर नंबर ऑफ़ मिनरल्स की अगर हम लोग बात करेंगे तो बहुत सारे बुक को फॉलो करने के बाद या फिर बहुत बहुत सारे रिसर्च करने के बाद लगभग ये क्लियर हुआ कि लगभग पंचानवे से लेके सौ या फिर एक सौ दस के आसपास मिनरल्स ऐसे हैं जो भारत में मिलते हैं। आ, ये वो मिनरल्स हैं जिनको टोटल हम लोग काउंट कर रहे हैं, जिसमें माइनर्स भी हैं और मेजर मिनरल दोनों को इंक्लूड करके मैं आपको भी बता रहा हूँ। और जिसमें से आप ये मान के चलिए जो टोटल जो मिनरल है उसमें से चार जो है वो फ्यूल कैटेगरी में आते हैं और दस जो हैं वो आते हैं मेटेलिक कैटेगरी में, और उसके अलावा जो तेईस हैं वो आते हैं नॉन मेटेलिक कैटेगरी में, और बचे हुए लगभग पचपन से साठ जो हैं वो आते हैं माइनर मिनरल्स में, जो हम और आप या फिर जो रेगुलरली हम लोग क्रशर में या फिर अलग अलग जगहों पे विजिबली देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये किस अधिनियम के अंतर्गत आते हैं और कैसे गवर्नमेंट ने इसको अलग अलग किया है मेजर और माइनर मिनरल्स में और किस एक्ट के। आइए थोड़ी पीछे चलते हैं, कुछ सालों पीछे, कुछ नहीं कुछ पचास साल पीछे चलते हैं और देखते हैं कि ये कैसे स्टार्ट हुआ और इसका कैसे कैसे फॉर्मेशन हुआ। एक एक्ट बना जिसको M M D R act बोलते हैं। आ, इसको अगर हम लोग एक्सप्लेन करके बोलें तो आ, इसको बोलते हैं mines and minerals development Regulation Act MMDR Act जिसके सेक्शन थ्री ई में इसको डिफ्रेंशिएट करके और संसद से और अलग से कोर्ट में इसका लॉ बनाया गया संसद से पारित करने के बाद, देखिए किसको हम लोग माइनर बोलेंगे और किसको हम लोग मेजर मिनरल्स बोलेंगे। अब आते हैं हम लोग मेजर मिनरल्स के काउंटिंग पे कि मेजर मिनरल में क्या क्या आता है। नंबर एक अगर आप मान के चले तो आप ये सबसे जो मेजर मिनरल्स में जो आते हैं वो आता है लोहा, आ, कोयला, उसके बाद कॉपर, जिंक, यूरेनियम, आ, उसके बाद एल्यूमिनियम, उसके बाद टंगस्टन कार्बाइड और उसके बाद मैग्नीज और बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे ऑयल हो गया या फिर आप गैस ले लीजिए, और ये सारी चीज़ें जो हैं ये मेजर मिनरल्स में आती हैं। तो ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा मैं क्योंकि काफ़ी हाई वैल्यू प्रोडक्ट्स भी हैं और ये जनरली आम पब्लिक को मिलती नहीं है Mining करने के लिए या फिर प्रोसेस करने के लिए। गवर्नमेंट के जो बड़े ऑर्गेनाइजेशन है वही इसको प्रोसेस करते हैं। अगर हम लोग कोल की बात करें तो कोल इंडिया करके एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंतर्गत काफ़ी सारे और छोटे छोटे उपक्रम आते हैं, जैसे अगर वो ईस्टर्न कोल फील्ड्स हो गया या फिर महानदी कोल फील्ड्स हो गए या फिर अलग अलग एरिया पे अलग अलग उनका नाम रहता है। और सेम वैसी पावर सेक्टर में हम लोग आ जाएंगे तो अगर पावर को अगर हम लोग ट्रांसफॉर्म करने के लिए एनटीपीसी वगैरह बनी हुई है या फिर एनएचपीसी बनता है, और ऑयल और गैस के लिए ओएनजीसी है या फिर बी आप इंडियन ऑयल है या फिर भारत पेट्रोलियम है, ये अलग अलग कंपनीज़ हैं जो ऑयल वगैरह और गैस के लिए वर्कआउट करते हैं और ऑयल और गैस के अलग अलग प्रोसेस करके हमारे को उपलब्ध करवाते हैं या फिर एक्सपोर्ट के लिए उनको तैयार करते हैं। तो बेसिकली जो मेजर मिनरल्स हैं वो काफ़ी क्रिटिकल ही हैं आम पब्लिक के लिए। इनमें से जनरली जो क्रशर प्रोडक्ट यूज़ करते हैं वो हो गया कोल। कोल में आपको क्रशर जो होता है वो जनरली स्टोन क्रशर जैसा ही होता है या लगभग स्टोन क्रशर ही होता है जो कोल क्रशर में काम करता है। उसके अलावा आयरन ओर में एक बहुत बड़ा पार्ट है जहाँ पे क्रशर का यूज़ होता है, और उड़ीसा में, झारखंड में या फिर कर्नाटका में आयरन ओर में एक बड़े पैमाने पर सेम स्टोन क्रशर को ही यूज़ करते हैं वो लोग आयरन ओर प्रोसेस करने के लिए, उसका लम्स को तोड़ने के लिए और लम्स को फिर वापस screen करके आगे प्रोसेस करने के लिए या फिर कोल को तोड़ के आगे प्रोसेस करने के लिए। तो मोस्टली दोनों ही जगहों पे आप स्टोन क्रशर प्लांट का ही यूज़ किया जाता है। कई जगहों पे और भी जैसे जिंक को प्रोसेस करने के लिए या कॉपर को प्रोसेस करने के लिए उनका स्लज को स्लज जो होता है उनका, उसको भी ब्रेक करने के लिए क्रशर टाइप के या फिर क्रशर का यूज़ किया जाता है। तो ये एक जनरल आपको मैं एक ओवरव्यू बता दिया ताकि आपको ये अंदाज़ लग जाए कि मेजर मिनरल्स क्या होता है और इसको कैसे कैसे प्रोसेस हो सकते हैं या फिर उनमें आम पब्लिक का कितना वर्क है, फिर हम लोग उसमें कितना अपना हस्तक्षेप अपने आप को देखते हैं। तो जनरली डायरेक्ट कोई हस्तक्षेप है नहीं। तो उम्मीद करता हूँ आज का शो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो, कोई भी आपकी जिज्ञासा हो, आपको खनन से या फिर Mining इंडस्ट्री से या फिर Construction से या फिर स्टोन क्रशर इंडस्ट्री से या फिर और भी किसी भी मशीनरी के रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप जी बेझिझक आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप के थ्रू, कॉल के थ्रू, मैसेज या ईमेल के थ्रू भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। और इसी के संग मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप देख रहे हैं XonBary का संकलन खनन। मेरा नाम है वरुण पांडे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।